असलाम अलेकुम विवर्स कैसे हैं आप सब लोग उमीदे के ठीक होंगे मैं भी बिलकुल ठीक हूँ आज की रेसिपी बहुत ही इजी और क्विक बनने वाला कॉफी केक है चलें आइस्ट्री इंग्रीडियन्स की तरफ चलते हैं कॉफी केक बनाने के इंग्रीडियन्स 3 eggs, 1 cup of white sugar, 1 cup of oil, 2 cups of all-purpose flour मतलब मैदा 1 tablespoon baking powder, 2 tablespoon any instant coffee, 1 pan greased with oil और ये एक pan जो mixing के लिए चाहिए और इधर हमें blender चाहिए चलें पिन रेसिपी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले blender में आप अपने 3 eggs को डालें oil और sugar को and 1 tablespoon of any instant coffee not 1, 2 tablespoon और इसको अच्छे से एट लीस्ट विनित्स तक हम इसे ब्लेंड करेंगे जितना जाधा यह ब्लेंड होगा उतना अच्छी बात है इसको आयें हम टू मिनित्स तक ब्लेंड करते हैं टू मिनिट्स हो गए हैं चले अपने मिक्षर को खोलते हैं और चेक करते हैं कि कैसा दिख रहा है और यह हमारा मिक्षर जो है अब रेडी है और हम लोग अपने बोल में इसको पोर करते हैं ब्लेंडर से मैंने बोल में कनवर्ट कर लिया है और अब हमारे पास जो आल परपस फ्लावर है टू कप्स उसमें हम अपना वन टेबल स्पून बेकिंग पाउडर एड़ करेंगे और इसको हम मिक्स कर लेंगे आटे के साथ और हमारा मीन वाइल जो है 355 डिगरी फेरन हाइट और या तो फिर 180 डिगरी सेलसियस पे हमारा आवन जो है वो प्री हीट हो रहा है हमारा यह बेकिंग पाउडर अच्छे से मिक्स हो गया है और हमें एक स्ट्रीनर चाहिए जिससे हम लोग अपने मैदे को डालते रहेंगे और जल्दी जल्दी से इसको स्ट्रेंड करते रहेंगे इस तरह से यह बहुत जल्दी और बहुत फैस्ट जो है वह हो जाता है तो हमने पहला बैच को अपना स्ट्रेंड कर लिया है और हम इसको अब अपने सॉफ्टली जो है इसको मिक्स करेंगे एक बैच स्ट्रेंड हो गया था और अब यह दूसरे बैच की बारी है इसको भी हम कर लेंगे दो तीन बैचिस में जितने में भी आप चाहें और हम फिर से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे विद सॉफ्ट हैंड अगर आप लोग को थोड़ा हार्ड लग रहा है और आप एक टेबल स्पून ऑईल भी इसमें पोर कर सकते हैं और उसके बाद आप इसको दुबारा एक मिक्स दें जिसकी वज़ा से यह थोड़ा इजी हो जाए का आप लोग के लिए इसको मिक्स करना और यह मिक्स्चर रेड़ी है और हम इसको अपने बोल में पोर कर लेते हैं केक हमारा 40 मिनिट्स तक बेख होगा 375 पेरन हाइट यह 180 डिग्री सेल्सियस पे चले मिलते हैं 40 मिनिट्स में 40 मिनिट्स हो गए हैं और लगता है हमारा केक रेड़ी हो गया है इस तरह से आप तूथ पे किया कोई भी चीज जाल के अंदर देखें जब यह क्लीन वापस बाहर आएगी तो इसका मतलब है केक रेड़ी है 40 मिनिट्स हो चुके हैं चले हम हम इसे देश आउट करते हैं इस स्मेल्स रेली गड़ लेकिन हम लोग इसको 15-20 मिनिट्स वेट करेंगे जब तक ही ठंडा हो जाएगा और जब ठंडा होगा तो यह एजिली हमारे पैन में से बाहर आ जाएगा चले मिलते हैं 15-20 मिनिट्स में और हम अपने केक को टेश आउट करते हैं आरा कौफी केक रेडी है और यह कौफी केक रेडी है आपको इसकी रेसिपी जरूर चाइब कीजेगा और मेरी वीडियो को लाइक जीगा सब्सक्राइब कीजेगा और शेयर करना मत भूलिएगा थैंक्स फॉर वाचिंग लाभ बेस